मुख्यमंत्री ने के मुताबिक प्रदेश के करीब एक लाख अस्सी हजार संविदा कर्मचारियों का डाटा तैयार करने को कहा गया है। GAD यानी सामान्य प्रशासन विभाग ने मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद सभी विभागों के एसीएस, प्रमुख सचिव और सचिव से चार अलग अलग बिंदुओं पर जानकारी मांगी है। इतना ही नहीं बल्कि सभी विभाग के अलावा निगम और मंडल को भी इस बाबत जानकारी देनी होगी। GAD ने तीन दिन के भीतर सभी बिंदुओं पर जानकारी मांगी है।
संविदा कर्मचारियों के लिए एक और बड़ी खबर आई है। सबसे पहले आप लोगों को बता दें कि कल GAD जो सामान्य प्रशासन विभाग के सचिव हैं डॉक्टर बी राजेंद्र, उनको भी फटकार लगी है माननीय मुख्यमंत्री महोदय की। क्योंकि आप लोगों को बता दें, क्योंकि उन्हीं का काम था कि जितने भी संविदा कर्मचारियों के बचे हुए ब्यौरा हैं, डाटा है, उन सभी को संग्रह करके जल्द से जल्द रिपोर्ट करें ताकि उन पर फैसला आ सके। जैसा कि आप लोगों को बता रहे थे हम कि ओपीडी सेक्शन में आप लोगों का फाइल फंसा हुआ है और जिसके बाद जो है सामान्य प्रशासन विभाग को फटकार जब मिली है तो सामान्य प्रशासन विभाग सभी विभागों के एसीएस पर कड़ी कार्रवाई करते हुए उन्होंने तीन दिन के अंदर रिपोर्ट मांगी है, क्योंकि संविदा कैबिनेट बैठक हो जाती है लेकिन संविदा कर्मचारियों के हित में जो है सरकार कोई भी फैसला नहीं कर पाती है, क्योंकि सरकार के पास जो है संपूर्ण संविदा कर्मियों का डाटा है ही नहीं, तो सरकार आखिर क्या करे। सरकार भी मजबूर है। इसीलिए जो है आप लोगों को बता दें कि रिपोर्ट जारी करते हुए GAD जो सामान्य प्रशासन विभाग है बिहार के, उनको जो है जब फटकार लगी तो उन्होंने सभी जितने भी विभाग हैं उन सभी के साथ एसीएस के साथ जो है बैठक करके उन्हें सलाह दी है, उन्हें बताया है कि तीन दिन के अंदर, जैसा कि आप लोग को हम बता दें कि संविदा कर्मचारियों को राज्य सरकार ने बड़ी सौगात दी है। मुख्यमंत्री के मुताबिक प्रदेश के करीब एक लाख अस्सी हजार संविदा कर्मचारियों का डाटा तैयार करने को कहा गया है। बता दें एक लाख बीस हजार संविदा कर्मचारियों का डाटा जो है GAD को मिल चुकी है। यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है कि क्योंकि अभी एक लाख बीस हजार कर्मियों का ही डाटा GAD को मिला है। GAD यानी सामान्य प्रशासन विभाग ने मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद सभी विभागों के एसीएस प्रमुख सचिव और सचिव से चार अलग अलग बिंदुओं पर जानकारी मांगी है। इतना ही नहीं बल्कि सभी विभाग के अलावा निगम और मंडल भी इस बाबत जानकारी देनी चाहिए। GAD ने तीन दिन के भीतर सभी बिंदुओं पर जानकारी मांगी है। बता दें कि GAD सचिव डॉक्टर बी राजेंद्र की ओर से जारी आदेश पत्र में कर्मचारियों के पदों को लेकर जानकारी मांगी गई है कि आखिरकार जो संविदा कर्मचारी हैं, सरकारी विभागों के किन किन पोस्ट पर वो काम कर रहे हैं, जब तक इसका सही डाटा नहीं मिलेगा, जब तक उनका ब्यौरा नहीं मिलेगा, तब तक विभाग कैसे कुछ करेगा। क्योंकि नियमितीकरण की प्रक्रिया जो भी होती है या फिर सेवा समायोजन होता है, तमाम फैसले GAD ही करती है, सामान्य प्रशासन विभाग ही करती है, क्योंकि उनके थ्रू ही जो है नियमितीकरण होता है। तो आप लोगों को हम बता दें कि सरकार को जब इस पत्र को नहीं मिला, जब पिछले कैबिनेट में, कल की कैबिनेट में जब पत्र सरकार को नहीं मिली तो सरकार इस पर जो है GAD सचिव को फटकार लगाई। उसके बाद जो है उन चार चार बिंदु पर सभी एसीएस, जो भी सरकारी विभाग के एसीएस हैं, मतलब कि आईपीएस रैंक के अधिकारी होते हैं, जो कंडक्ट रूल्स के हिसाब से उस विभाग को चलाते हैं, उसी से उनकी मीटिंग हुई है। मीटिंग करने के बाद उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि तीन दिन के अंदर जो है हमें चाहिए पूरी जानकारी, जैसा कि आप लोगों ने इस खबर में भी सुना होगा। तो चलिए ऐसे ही खबरों के लिए देखते रहिए, फिर मुलाकात होगी एक नई खबर के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए WORLD REPORT।